एक अंधा आदमी रोज रात के पहरे पहर में दीपक जलागर रास्ते की किनारे बैठा करता था तो एक बार एक विक्ति ने पूछा क्यों है सुर्दास तुम्हें तो दिखता तक नहीं फिर ये तुम दीपक किसके लिए जलाते थो तो उस अंधे विक्ति ने कहा कि मैं ये दीपक हर रोज उन राहगीरों के लिए जलाता हूँ जो यहां से निकलते हैं और इसका उद्देश मेरा खुद का स्वार्थ नहीं है ये मैं उन सब के लिए इसलिए जलाता हूँ ताकि विए अंधेरे में ठोकर खाने से बच सके तो दोस्तो इस छोड़ी सी कहाने से हमें ये सीख मिलती है कि हमें कुछ काम स्वार्थ के परपच को त्याव करके भी करना चाहिए तो दोस्तो कुछ काम हमें स्वार्थ रही थो करके दूसरों की भलाई के लिए भी करने चाहिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए धन्यवाद